Welcome back to Nightingale Nursing Academy. आज मैं आपके लिए फिर से यहाँ पे न्यू अपडेट लेके आ गई हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, नेशनल हेल्थ मिशन himanchalpradesh के द्वारा यहाँ पे टोटल वैकेंसी यहाँ पे आ चुकी है, जिसमें कि कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की यहाँ एनएचएम के तहत यहाँ पे पोस्ट आ गई है। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखेंगे पूरी अपडेट, जिसमें कि 940 टोटल पोस्ट रहेंगे। जी हाँ, 940 जो है यहाँ पे टोटल पोस्ट रहेंगे। तो हम देखेंगे पूरी अपडेट कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, लास्ट डेट कब होने वाला है, क्राइटेरिया क्या होगा, पेमेंट कितना होगा, ऑल डिटेल। तो बने रही वीडियो के एंड तक, क्योंकि वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे दिए गए जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको आपको सब्सक्राइब करना है, साथ में जो बेल आइकन है उसको ऑल पे क्लिक करना है, ताकि जितनी भी न्यू अपडेट हो आप तक पहुँच सके। क्योंकि इस चैनल पर चाहे वो CHO ki Vacancy हो या फिर स्टाफ नर्स की वैकेंसी हो या फिर ईएसआईसी की वैकेंसी हो, ऑल डिटेल इन्फॉर्मेशन इस चैनल के थ्रू आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे हम चलते हैं पूरी अपडेट की ओर। तो नेम ऑफ द पोस्ट देख सकते हैं, community health officer purely NHM contract basis पे ये रहेगा। पोस्ट की बात करें तो पोस्ट 940 टोटल पोस्ट है, जिसमें कि कैटेगरी वाइज यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, जिसमें वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल दिया गया है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं वर्टिकल में जनरल में 396 है, 176 एससी में है, एसटी में 34 है, ओबीसी में 142 है। और horizontal ward of FFN, इसको आप दोनों को देख सकते हैं। अब क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे एनी कैंडिडेट जो कि सक्सेसफुल कंप्लीट किया है जो BPCCH का कोर्स, मतलब bridge programme for the certificate in the community health, ये अगर इन्होंने इग्नू से आफ्टर बीएससी नर्सिंग या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के बाद किया है तो बिल्कुल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। साथ में जो बीएससी नर्सिंग वाले and post basic BSc nursing वाले जो कि सक्सेसफुल कंप्लीट किए हैं integrated course of the mid level health provider along with the graduation of the BSc nursing post basic BSc nursing. ठीक है, मतलब जिन्होंने यहाँ पे आ, ये जो कोर्स है integrated course of the mid level health provider और साथ में उन्होंने BSc nursing and post basic BSc nursing कर रखा है, उन ये यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो है the candidate who will be submitted certificate issued by the concern institution as per the specimen attest, मतलब अगर आपने कोर्स किया है तो आपके पास वो सर्टिफिकेट होना चाहिए उस इंस्टीट्यूशन का, और the certificate of the successful completion of the BPCCH issued by the IGNOU either in the certificate has to mandatory submitted at the time of the submission of the application for this post। मतलब आप इस फॉर्म को भरेंगे उसी टाइम पे आपको क्या करना है, आपको उसी टाइम पे इसका सर्टिफिकेट को सबमिट करना होगा। इसके बाद candidate should be bona fides resident of the himanchalpradesh, मतलब जो कैंडिडेट है वो जो है उनके पास जाति निवास प्रमाण पत्र जो है वो himanchalpradesh का होना चाहिए। एंड शुड बी रजिस्ट्रेशन भी होना चाहिए state nursing council of the himanchalpradesh। ठीक है, himanchalpradesh का ही यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आपका होना चाहिए। अब यहाँ पे डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में बात करें तो यहाँ पे knowledge of the customer मैनर और यहाँ पे बहुत सारा इन्फॉर्मेशन दिया है, उसका आपको नॉलेज होना चाहिए। पोस्टिंग की बात करें तो यहाँ पे anywhere throughout the state of the health and wellness centre, मतलब आपका himanchalpradesh में कहीं भी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर में कहीं भी आपका प्लेस हो सकता है। सैलरी की बात करें तो यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये फिक्स है, प्लस आपके परफॉर्मेंस लिंक इंसेंटिव्स मतलब पंद्रह हज़ार, टोटल आपको जो है चालीस हज़ार रुपये पर मंथ जो है आपको वहाँ पे मिलेगा। अब एज क्राइटेरिया की बात करें तो फोर्टी फाइव ईयर्स से कम वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और relaxation up to five years in case of the S T S C and O B C, मतलब अगर S T S C O B C है तो फाइव ईयर्स और ऐड किया जाएगा, मतलब यहाँ पे फिफ्टी ईयर्स आपका हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे है मोड ऑफ रिक्रूटमेंट, तो by conducting the written examination of the eligible candidate through the M L, यहाँ पे आपको क्या करना है, रिटन एग्जामिनेशन देना है, उसके बाद ही आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। वेटेज ऑफ परसेंटेज, तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन, तो the candidate who are successfully complete जो किया है B P C C H course after B S C nursing, ठीक है, वो उनका दस मार्क्स वहाँ पे ऐड किया जाएगा। एक्सपीरियंस का भी यहाँ पे वेटेज लिया जाएगा, तो यहाँ पे दिया गया है कि the candidate with minimum one years का अगर एक्सपीरियंस है C H O in a wellness and the health centre में, तो उनको टेन मार्क्स दिया जाएगा। And candidate who six month का अगर उन्होंने एक्सपीरियंस लिया है C H O in a health and wellness centre में, ठीक है, उनको फाइव मार्क्स यहाँ पे वेटेज लिया जाएगा। And for the purpose of experience the candidate who will be submit the experience, मतलब यहाँ पे एक्सपीरियंस के लिए आपको क्या करना है, सर्टिफिकेट आपको जो जिस कॉलेज के द्वारा आपका इशू किया गया है उसको आपको क्या है सबमिट करना है, ठीक है। जब आपका यहाँ पे clearly indicating the place of posting वहाँ पे होना चाहिए, कहाँ पे आप पोस्ट हुए थे, किस डेट पे हुए थे, कितना टाइम तक आपका वहाँ पे एक्सपीरियंस था। यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन दिया गया है, ठीक है, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि the appointment as a C H O will purely be N H M contract basis पे ये रहेगा, वो वन ईयर के लिए रहेगा और इसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है उसके सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग, ठीक है। And the appointment should be subjected to medical fitness from the medical board constitute for the purpose with the government of the himanchalpradesh, मतलब मेडिकल फिटनेस यहाँ पे आपका चाहिए होगा। पेमेंट तो मैंने बता ही दिया है, ठीक है। और यहाँ पे it will be the full time job है, नो पार्ट टाइम एम्प्लॉयमेंट या प्राइवेट जॉब यहाँ पे अलाउ किया जाएगा। और है ऑन सक्सेसफुल अगर कंप्लीट करते हैं वन ईयर क्वालिफाइंग सर्विस, तो वहाँ पे they will be entitled for annual increment at the rate of the approved the government. यहाँ पे ये दिया है कि जैसे आपने ये वन ईयर अगर सक्सेसफुल अगर हाँ, आपने वहाँ पे कर दिया, ठीक है, तो गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग वहाँ पे आपका जो है एनुअल इंक्रीमेंट भी किया जाएगा।
मंथली, ठीक है। And the health society subject to satisfactory performance of the incumbent incumbent. And the contract of the appointment can be inter terminated by the either side on one month notice और द इशू. मतलब कॉन्ट्रैक्ट जो है वो वन मंथ नोटिस अगर इशू करा के फिर वहाँ पे हटाया जा सकता है। इसके अलावा बहुत सारी भी इंफॉर्मेशन दी गई है, आपको उसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहाँ पे जाइए और डाउनलोड कीजिए और आपको इस पूरा डिटेल को पढ़ लीजिए, ठीक है। या फिर आप वीडियो को पॉज करके ही पढ़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे और पूरी डिटेल यहाँ पे दिया गया है। और आप जब भी अपना सर्टिफिकेट जो फॉर्म भरोगे और अपना जो फ़ोटो स्कैन करोगे तो देख सकते हैं आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटो और ये जेपीजी फाइल लेस देन 150 केबी का होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, वरना फिर रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे इसकी लास्ट डेट बात कर लें तो यहाँ पे जो सबमिशन है ऑनलाइन फॉर्म का वो ओनली थ्रू ओनली ऑनलाइन है, ठीक है। तो लास्ट डेट जो सबमिशन करने का है वो 21 जून है 2020, तो आप जो है शाम के 5 बजे तक इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और स्पेसिफिक फॉर द ये जो इंटीग्रेटेड सर्विसेज है मैंने मैंने बताया कि सर्टिफिकेट की आपको जो है ज़रूरत रहेगी। यहाँ पे भी दिया देख सकते हैं, योर एप्लीकेशन में भी रिजेक्ट हो सकता है ड्यू टू टेक्निकल रीजन के कारण, जैसे इनकम्प्लीट अगर फील्ड है या फिर इनएलिजिबल है या फिर आपका फ़ोटो जो है परफेक्ट नहीं है, कुछ भी हो सकता है, तो वहाँ पर रिजेक्ट जो है हो सकता है। तो आपको क्या करना है, आपको इसका ऑफिशियल साइट पे जाना है और वहाँ पे जाके डायरेक्टली वहाँ से अप्लाई करना है, ठीक है। तो ये थी पूरी अपडेट, बहुत ही अच्छी अपडेट रहेगी himanchalpradesh वालों के लिए, ठीक है। और ये बस कल तक की डेट है, आज ही इसको अप्लाई करें, बहुत अच्छी वैकेंसी ये रहेगी। ये थी पूरी अपडेट, ठीक है, जिसमें कि मैंने बताया कि इसमें बीएससी और बीएससी नर्सिंग वाले, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग वाले जिनके पास बीपीसीसीएच का कोर्स हो वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। 50 ईयर्स यहाँ पे एज लिमिटेशन दिया गया है S T S C O B C के लिए। बाकी मैंने पूरी टर्म्स एंड कंडीशन बता दिए गए हैं, ठीक है। ये थी पूरी अपडेट। अगर अपडेट अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय।